जय श्री कृष्ण। ज्योतिष जीवन अध्यात्म चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करेंगे 21 जनवरी 2024 रविवार के संपूर्ण विस्तृत पंचांग की। अतः आप वीडियो के अंत तक बने रहें व पंचांग की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करें। वह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें व कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण लिखें। अब जानते हैं कि पंचांग होता क्या है। पंचांग 5 अंगों से मिलकर पंचांग बनता है, जिसमें तिथि, वार, नक्षत्र, योग व करण, इन्हीं से पंचांग में सुबह से समय का ज्ञान होता है। सूर्योदय व सूर्यास्त, चंद्रोदय व चंद्रास्त, यही पंचांग का मूल आधार है। आइए अब शुरू करते हैं आज का पंचांग। इससे पहले आज आप सभी को शुभ दिन की मंगलमय शुभकामनाएं। आज विक्रम संवत 2080, शक संवत 1945, पौष मास शुक्ल पक्ष ekadashi, ग्यारस, वार रविवार, तारीख 21 जनवरी 2024 है। अब ekadashi तिथि रात्रि में 7:28 तक ekadashi तिथि रहेगी, फिर उसके बाद में द्वादशी की घड़ियां लगेगी। अब चंद्रमा आज पूरे दिन रात वृषभ का चंद्रमा रहेगा। अब नक्षत्र रात्रि में 3:53 तक रोहिणी नक्षत्र रहेगा, फिर उसके बाद में मृगशिरा नक्षत्र लगेगा। अब योग सुबह 9:46 तक शुक्ल योग रहेगा, फिर उसके बाद में ब्रह्म योग लगेगा। अब करण सुबह 7:24 तक वणिज करण रहेगा, फिर रात्रि में 7:29 तक विष्टि करण रहेगा, फिर इसके बाद में बव करण लगेगा। अब बंगला तारीख, आज बंगला माघ मास की 8 तारीख है। अब भद्रा विष्टि सुबह 7:24 से रात्रि में 7:29 तक भद्रा रहेगी, यानी कि पूरे दिन भद्रा रहेगी। अब रवि ग्रह यानी कि सूर्य देव आज अभिजीत नक्षत्र में प्रवेश करेंगे दोपहर में 3:52 पर। अब दग्ध योग शाम को 7:29 से दग्ध योग प्रारंभ होगा। अब राजयोग रात्रि में 3:53 से राजयोग भी प्रारंभ होगा। अब बात करते हैं आज जन्मे बच्चों के नामाक्षर व राशि की। आज जन्म लेने वाले बच्चों के नामाक्षर होंगे ओ, व, वा, वी, वु, वे व राशि होगी वृषभ राशि। अब नक्षत्र पाया, आज जन्मे बच्चों के नक्षत्र का पाया होगा सोने का पाया। अब बात करते हैं पौष मास की। आज पौष मास का 26वां दिन है। आज पवित्र पौष मास व putrda ekadashi होने से पुत्र कामना के लिए इस व्रत को करना चाहिए। भगवान लक्ष्मी नारायण मूर्ति का विशेष पूजन करना चाहिए, जिससे हर मनोकामना पूरी होती है। अभी ऋतु कौन सी है? ऋतु अभी शिशिर ऋतु है वह सूर्य उत्तरायण है। अब आज का त्योहार, आज putrda ekadashi व्रत है जो सबके लिए है। इस ekadashi का व्रत करने से सभी मनोकामनाएं भगवान हरि पूरी करते हैं। वह आज का फलाहार होगा गोदुग्ध यानी गाय का दूध।
अब कल का त्योहार, कल सबसे बड़ा त्योहार है। श्री अयोध्या जी में रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा है। हम सब के जीवन का कल ऐतिहासिक दिन है, जिसके साक्षी हम सब होने जा रहे हैं। प्रभु श्री राम जी अपने निज भवन में प्रतिष्ठित होंगे। वह द्वादशी व्रत भी है। अब बात करते हैं सूर्योदय व सूर्यास्त की। आज स्टैंडर्ड टाइम से सूर्योदय सुबह 7:30 पर व सूर्यास्त होगा शाम को 6:08 पर। अब चंद्रोदय, आज चंद्र उदय होगा शाम को 6:08 पर वह चंद्र अस्त होगा रात्रि में 3:31 पर। अब आज का ग्रह विचार, आज के ग्रह विचार में सूर्य मकर राशि में, चंद्र वृषभ में, मंगल धनु में, बुध धनु में, गुरु मेष में, शुक्र धनु में, शनि कुंभ में, राहु मीन में व केतु कन्या राशि में स्थित है। अब आज का विशेष, आज के विशेष में है गोचर फल। दिश पश्चिम दुख आपदा, विग्रह प्रांत विरोध, वार 5 गुरुदेव के, नीति न्याय अवरोध। अब बात करते हैं आज का चौघड़िया। आज का चौघड़िया है सुबह 8:50 से 10:09 तक चल का चौघड़िया रहेगा। फिर सुबह 10:09 से और दोपहर में 12:49 तक लाभ और अमृत का चौघड़िया रहेगा। फिर दोपहर में 12:27 से 1:10 तक अभिजीत मुहूर्त रहेगा। फिर दोपहर में 2:08 से और 3:28 तक शुभ का चौघड़िया रहेगा। राहुकाल, आज राहुकाल है शाम को 4:31 से और 5:50 तक राहुकाल रहेगा। राहुकाल में कोई भी शुभ कार्य नहीं होता है। अब दिशाशूल, आज पश्चिम दिशा में दिशाशूल होने से पश्चिम दिशा की यात्रा को टालें। अगर आवश्यक हो तो तांबुल का दान कर यात्रा करें। वह काल राहु, आज उत्तर दिशा में काल राहु होने से उत्तर दिशा की यात्रा नहीं करें, परंतु दक्षिण दिशा में सन्मुख चंद्रमा होने से दक्षिण दिशा की यात्रा करना शुभ रहेगा। तो दोस्तों, यह था आज का विस्तृत संपूर्ण पंचांग। कल के संपूर्ण पंचांग के लिए आप जुड़े रहें आपके अपने ज्योतिष जीवन और अध्यात्म चैनल से। जय श्री कृष्ण।